नमस्कार, welcome to Insight Study Forum. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं UP DELED 3rd semester के कंप्यूटर के क्वेश्चंस। तो आइए जानते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चंस के करेक्ट आंसर हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला क्वेश्चन है, डेटाबेस के तत्व कौन-कौन से हैं। तो इनमें से जो करेक्ट आंसर है वो डेटाबेस की अगर हम बात करें तो डेटाबेस के तत्व फील्ड होता है, फाइल्स होता है, रिकॉर्ड्स होता है। इसका मतलब होगा ऑप्शन इसका जो सही है वो है ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। तो इसका आंसर होगा 4, ये सभी जो है वो सही हैं। फिर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की, इनमें से किसका उपयोग डाटा भंडारण के लिए नहीं होता है। जिसका मतलब ये है कि जब हम अपने फ़ोन में या अपने लैपटॉप में, कंप्यूटर में कोई भी चीज़ सेव करते हैं, ठीक है, कोई भी जानकारी को हम सेव करके रखते हैं तो वो हम कहाँ रखते हैं, तो वो हम पेन ड्राइव में रखते हैं, ठीक है, हार्ड डिस्क में रखते हैं, ठीक है, मेमोरी कार्ड में रखते हैं, ठीक है। तो हम लाइट पेन का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो क्या होगा, वो होगा लाइट पेन, ठीक है। तो इनमें से लाइट पेन का उपयोग हम डाटा भंडारण में नहीं करते हैं। तो आपका आंसर होगा 3। क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं। इसमें लिखा हुआ है कि प्राचार्य के लिए सम्प्रेषण यानी कम्युनिकेशन उपकरण उपयोगी है। कौन सा जो है वो सम्प्रेषण के लिए उपयोगी है, किसके लिए, प्रचार के लिए। तो टेलीफोन और फैक्स सर्विसेज भी हैं और परिवीक्षण और स्पीकर भी हैं। तो इसका आंसर होगा 4, ठीक है। ये सभी, तो ये सभी जो हैं वो ज़रूरी हैं। तो क्वेश्चन नंबर 4 को देखते हैं। स्लाइड तैयार करने के लिए निम्न में से किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं स्लाइड की, तो जैसा हम लोग जानते हैं कि आ, स्लाइड के लिए हम यूज़ करते हैं एमएस यानी माइक्रोसॉफ्ट का हम यूज़ करते हैं पावर पॉइंट, ठीक है। तो एमएस पावर पॉइंट को हम इस्तेमाल करते हैं स्लाइड के लिए, ठीक है। और एमएस वर्ड को हम वर्ड फाइल जो हम लिखते हैं उसके लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। एमएस एक्सेस का इस्तेमाल नहीं करते हैं फिलहाल हम स्लाइड के लिए। तो इसका आंसर होगा, क्वेश्चन 4 का आंसर होगा option number 2 MS PowerPoint, इसका इस्तेमाल करते हैं हम स्लाइड के लिए, ठीक है। जैसे पीपीटी बनती है ना, आप लोगों ने वीडियोस देखे होंगे कि कुछ लोग लैपटॉप पे पीपीटी के थ्रू पढ़ाते हैं, तो वो पीपीटी कैसे बनती है उसी को हम स्लाइड बोलते हैं। तो वो है क्या, उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं पावर पॉइंट का, ठीक है। तो इसका आंसर नंबर 2 होगा। और फिर बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की, यह है इंटरनेट के जो जन्मदाता हैं वो कौन हैं। तो इसके लिए फ़िलहाल अगर हम समझें यहाँ पे बिल क्लिंटन नहीं है, बिल गेट्स भी नहीं है, लियोनार्ड क्लोनरॉक ये हो सकते हैं और इनमें से कोई नहीं। तो फिलहाल जो यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं, ठीक है, उसके हिसाब से अगर हम देखें तो इसका आंसर थ्री हो सकता है, ठीक है। लेकिन अगर आप सर्च करेंगे गूगल पे तो वहाँ पे कुछ और ही आपको दिखाएगा। तो फिलहाल देखते हैं कि इसका आंसर करेक्ट क्या होगा, वो तो आयोग डिफाइन करेगा, लेकिन इसके हिसाब से ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। तो ये थे कुछ क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव के, यानी वस्तुनिष्ठ प्रकार के क्वेश्चंस को हमने देखा कि इसके आंसर क्या क्या होंगे, और I hope, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इसका आंसर सही करके आए होंगे, ठीक है। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग के कितने ऑब्जेक्टिव में से कितने सही हुए हैं, पाँच में पाँच या फिर पाँच में चार, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much. Like करें अगर वीडियो पसंद आता है तो। Thank you, thanks a lot.